जितने भी स्टूडेंट हैं, आप सभी स्टूडेंट के लिए बहुत बड़ी अपडेट गुड न्यूज़ निकल कर आ रहा है कि छत्तीसगढ़ में जो है पहली बार जेल प्रहरी के 2000 पदों पर सबसे बड़ी भर्ती निकल कर आ रहा है। तो जो भी स्टूडेंट छत्तीसगढ़ में जेल प्रहरी बनना चाहते हैं तो आप सभी स्टूडेंट के लिए बहुत बड़ी अपडेट, सुनहरा मौका है, गोल्डन अपॉर्चुनिटी है एक तरह से कहे तो, तो 2000 पदों पर आप लोगों के लिए सबसे बड़ी भर्ती निकल कर आया है। तो छत्तीसगढ़ में जो भी स्टूडेंट जेल प्रहरी भर्ती परीक्षा एग्जाम की प्रिपरेशन करते हैं तो आप सभी स्टूडेंट के लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। 2000 पोस्ट आप लोगों के लिए निकला है और हो सकता है कि इस बार 2000 पोस्ट आप लोगों के लिए निकला है। अब ये वैकेंसी इतने हाई लेवल पोस्ट पर कब निकलेगा कोई पता नहीं होता। आप में से काफ़ी स्टूडेंट होंगे जिनके जो ये सोच रहे होंगे कि इस बार जो है 2000 पोस्ट पर जेल प्रहरी का भर्ती हो रहा है तो नेक्स्ट बार हो सकता है कि इसका पोस्ट और बढ़ जाए या इतने ही पोस्ट हो जाए और हम जो है इस साल एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करेंगे तो इस साल सिलेक्शन नहीं होगा तो अगले साल सिलेक्शन ज़रूर होगा। आप लोगों का सोचना भी सही है, लेकिन आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि आप लोग ये क्यों नहीं सोचते कि इस बार वैकेंसी निकला है तो इस बार हमें इतना मेहनत करना है, इतना मेहनत करना है जितना आप लोग यदि कॉलेज वाले स्टूडेंट हैं, चाहे बारहवीं पढ़ते हैं, जितना मेहनत डेडिकेशन आप जो है नब्बे परसेंट अस्सी परसेंट लाने में लगाते हैं, कॉलेज में फर्स्ट डिवीज़न सत्तर परसेंट साठ परसेंट लाने में जितना मेहनत आप लोग करते हैं उतना मेहनत आप जो है कंपटीशन एग्जाम ही कीजिए ना और आप लोगों का सिलेक्शन ज़रूर होगा, क्योंकि 2000 पोस्ट है। क्योंकि एक बार अगर आपका सिलेक्शन होगा फिर भी फिर आपको कभी भी कोई भी परेशानी नहीं होगा, आपका फ्यूचर जो है ब्राइट हो जाएगा। तो जितना ज़्यादा मेहनत डेडिकेशन आप बाकी में करते हैं उतना ज़्यादा मेहनत डेडिकेशन इसमें भी कीजिए और आप लोगों का सिलेक्शन हो जाएगा और आप जो है छत्तीसगढ़ में जेल प्रहरी बन सकते हैं। 2000 पोस्ट आप लोगों के लिए आया है। तो इस वीडियो में आप सभी को मैं बताऊँगा कि जेल प्रहरी भर्ती परीक्षा के लिए आपको आवेदन कब करना है, आवेदन करने के प्रारंभिक तिथि क्या है और आवेदन करने की लास्ट डेट क्या है। साथ ही आपको बताऊंगा कि आप जो है किस तरह से जेल प्रहरी बन सकते हो, जेल प्रहरी भर्ती परीक्षा एग्जाम की प्रिपरेशन आपको कैसे करना है, कौन-कौन से बुक्स आपको जो है पढ़ाई करना चाहिए, जेल प्रहरी के लिए शैक्षणिक योग्यता क्या है, आयु सीमा कितना है, चयन प्रक्रिया किस तरह से होगा, सिलेबस और एग्जाम पैटर्न क्या होता है, जेल प्रहरी भर्ती परीक्षा में किस तरह से प्रश्न जो है आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, सभी डिटेल्स आपको स्टेप बाय स्टेप पूरा बारीकी से बताऊंगा। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। तो सबसे पहले क्वालिफिकेशन की बात कर लेते हैं, योग्यता के। तो जेल प्रहरी भर्ती परीक्षा के लिए आवेदन करने के लिए आपका जो है बारहवीं पास होना जरूरी है, बारहवीं आपका बोर्ड से होना चाहिए। आयु सीमा की बात करें तो मिनिमम अट्ठारह वर्ष आपका होना चाहिए और मैक्सिमम की बात करें तो आपका जो है पैंतीस वर्ष होना चाहिए। चयन प्रक्रिया की बात करें तो इसमें भी सबसे पहले फिजिकल टेस्ट होगा, देन आपका जो है रिटन एग्जाम होगा, उसके बाद मेडिकल टेस्ट होगा, फिर आपका सिलेक्शन हो जाएगा। सिलेबस और एग्जाम पैटर्न की बात करते हैं कि कौन-कौन से कितने प्रश्न जो है आपके एग्जाम्स में पूछा जाएगा, कौन-कौन से बुक पढ़ना चाहिए और आप जो है किस तरह से एग्जाम की प्रिपरेशन करते हैं, तो प्रिपरेशन आपको करना है, ये आगे मैं आपको सभी चीज़ डिटेल्स में बताता हूँ। तो छत्तीसगढ़ में जेल प्रहरी भर्ती परीक्षा के सिलेबस और एग्जाम पैटर्न की बात करें तो आप लोगों को बताना चाहता हूँ, जेल प्रहरी भर्ती परीक्षा में कुल सौ प्रश्न जो है पूछे जाते हैं। प्रत्येक प्रश्न आपका जो है एक अंक होगा और इसमें आपको जो है समय परीक्षा के लिए आपको दो घंटे का समय जो है दिया जाएगा। और साथ ही इसमें बताना चाहता हूँ आप लोगों को, इसमें निगेटिव मार्किंग बिल्कुल भी नहीं होता, तो आपको सौ में से सौ क्वेश्चन आपको जो है सॉल्व करना है। अगर आपका तुक्का भी सही लग जाता है तो आपका सिलेक्शन पक्का हो जाएगा। तो सौ में से सौ क्वेश्चन आपको सॉल्व करना है। अब ऐसा नहीं कि तुक्का मार लिए, तो आपको कौन कौन से सब्जेक्ट से आपके एग्जाम में जो है क्वेश्चन आएंगे और आपको बुक जो है कौन कौन से लेने चाहिए जिससे आपका सिलेक्शन हो जाए। और आप निश्चित तौर पर जो मैं आपको बताऊंगा उन चीज़ों को यदि आप फॉलो करते हैं तो आप छत्तीसगढ़ में जेल प्रहरी भर्ती परीक्षा एग्ज़ाम को आसानी से आप जो है क्वालिफाई कर पाएंगे। तो इसमें सामान्य ज्ञान से प्रश्न जो है पूछे जाते हैं, हिंदी से आएगा आपके एग्ज़ाम में, अंग्रेजी से आएगा, गणित से और सामान्य विज्ञान से आपके एग्ज़ाम्स में जो है प्रश्न पूछे जाते हैं। अब आपको सभी चीज़ें मैं आपको पूरा डिटेल्स में एक्सप्लेन करता हूँ। तो सामान्य ज्ञान की बात करें तो इसमें सबसे पहले तो आपका छत्तीसगढ़ की सामान्य जानकारी आएगा, प्रसिद्ध पुस्तकें और लेखक, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि कौन से बुक को कौन से राइटर ने लिखा। बेसिक कंप्यूटर यानी आपको कंप्यूटर के जनरल नॉलेज, कंप्यूटर का ज्ञान होना चाहिए। भारतीय संस्कृति, इंडियन कल्चर के बारे में पूछा जाएगा, भूगोल, भारतीय संसद, खेल कि कब आईपीएल में कौन कौन सी टीम ने पार्टिसिपेट किया, किसने ट्रॉफी जीता, ये सभी पुस्तकें। इतिहास, संस्कृति, परंपरा, त्यौहार, छत्तीसगढ़ का विकास, छत्तीसगढ़ की संस्कृति, भारतीय राजनीति, भारतीय अर्थव्यवस्था, भारतीय इतिहास, विश्व में आविष्कार, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार, खेल एथलीट जैसे आवश्यक ज्ञान, बजट और पंचवर्षीय योजना, ये सभी आपके सामान्य ज्ञान से जुड़ा रहता है। तो आपको बताना चाहता हूँ सबसे पहले तो छत्तीसगढ़ के बारे में। तो छत्तीसगढ़ के सामान्य जानकारी के लिए आपको जो है हरिराम पटेल सर का कंपटीशन एकेडमी का आपको जो है छत्तीसगढ़ विशिष्ट अध्ययन लेना चाहिए। इसके बाद बात करते हैं कंप्यूटर के लिए। तो कंप्यूटर के लिए आपको परीक्षा मंथन कंप्यूटर एक परिचय लेना चाहिए। उसके बाद आपको भारतीय जो इंडियन इतिहास है, भारतीय इतिहास के बारे में, भारत के इतिहास के, तो इसके लिए आपको टूटेजा ट्यूटोरियल्स का जो है लेना चाहिए। और सामान्य ज्ञान के लिए भी आपको टूटेजा ट्यूटोरियल्स का लेना चाहिए। साथ में आपको जो है प्रतियोगिता सारांश जो प्रश्न बैंक आता है टूटेजा ट्यूटोरियल्स के, ये भी आपको जो है लेना चाहिए, जिससे आपके एग्जाम की प्रिपरेशन अच्छे से हो जाएगा। करंट अफेयर्स के लिए आपको विकास परक का मासिक पत्रिका लेना है। इसके साथ ही आपको अर्जुना का करंट अफेयर्स लेना है छत्तीसगढ़ के लिए। और इंडियन वर्ल्ड करंट अफेयर्स के लिए आपको प्रतियोगिता दर्पण लेना है, जिससे आपके एग्जाम की प्रिपरेशन बहुत अच्छे से हो जाएगा। और इन सभी बुक का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप यहाँ से जाकर जो है परचेस कर सकते हैं। हिंदी के बात करें तो इसमें आपके एग्जाम्स में सामान्य हिंदी में आपका स्वर, व्यंजन, वर्तनी, संज्ञा, समास, लोकोक्ति, मुहावरे, ये सभी अपठित गद्यांश पूछे जाते हैं। और हिंदी भी आपके एग्जाम्स के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, हिंदी का व्याकरण। तो हिंदी के एग्ज़ाम की प्रिपरेशन के लिए आपको जो है दिल्ली आईएएस एकेडमी का बुक लेना चाहिए। जी हाँ, आपको हिंदी के लिए दिल्ली आईएएस एकेडमी का बुक लेना चाहिए, जिससे आपके हिंदी के प्रिपरेशन बहुत अच्छे से हो जाएगा और आपको हिंदी के बारे में पूरे अच्छे से नॉलेज हो जाएगा। उसके बाद बात कर लेते हैं इंग्लिश की। तो इंग्लिश में आपका पूरा ग्रामर आएगा, जिसमें noun, pronoun, tense, voice, narration, conjunction, preposition, article, degree, sentence, question tag, determiners, one word substitution और राइटिंग, और ये सभी आपके जो है इंग्लिश में पूछा जाता है। सिलेक्शन प्रोसीजर तो written exam, physical test, medical test पर ही आपका जो है निर्भर होता है। उसके बाद बात कर लेते हैं मैथ्स के लिए। मैथ्स के लिए मैथ्स सॉरी मैथ्स तो इसमें थोड़ा बहुत आएगा, तो मैथ्स के लिए आपको डॉक्टर आर एस अग्रवाल को वस्तुनिष्ठ अंक गणित लेना चाहिए। सामान्य विज्ञान के लिए आपको जो है दृष्टि आई एस का जो है आपको क्विक बुक लेना चाहिए, जिससे आपके सामान्य ज्ञान जो साइंस के हैं उसके क्वेश्चन आपका सॉल्व हो जाएगा। फिजिकल टेस्ट की बात करें तो इसमें 800 मीटर दौड़ होगा, जिसे आपको चार मिनट में पार करना है। सैलरी की बात करें तो इसमें उन्नीस हज़ार पाँच सौ रुपये आपको मिलेगा। आयु सीमा की बात करें तो अट्ठारह से पैंतीस, एस सी एस टी को पाँच साल, ओ बी सी को तीन साल, जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया। तो छत्तीसगढ़ के जितने भी स्टूडेंट हैं, आप सभी स्टूडेंट के लिए गुड न्यूज़ है। दो हज़ार पोस्ट आप लोगों के लिए जेल प्रहरी का जल्द ही इस संबंध में जो है देखने को मिलेगा। और इसके लिए भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन निकल कर नहीं आया है। आपको आवेदन कब करना और आवेदन करने के लास्ट डेट क्या है, हो सकता है कि कुछ महीनों के अंतर्गत एक दो महीनों में इस संबंध में जो है नोटिफिकेशन निकल कर आ जाएगा और हम सभी को पता चलेगा कि जेल प्रहरी के लिए जो है आप किस तरह से आवेदन जो है कर सकते हैं। तो यही सब अपडेट आप लोगों को मैं देना चाहता था। तो आई होप कि जितनी भी जानकारी मैंने आप सभी को दिया वो सभी जानकारी आप लोगों को पसंद आए। अगर मेरे द्वारा दी गई हुई सभी जानकारी आप लोगों को पसंद आए, प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को जितना हो सके लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो और आप सभी के कमेंट का मैं रिप्लाई ज़रूर करूँगा। और जो भी बुक लिस्ट मैंने बताया उन सभी बुक का लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है, जहां से आप जाकर पढ़ाई कर सकते हैं। इसी तरह से अपना प्यार और सपोर्ट दिखाइए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thank you.